अंदर दिराटी है, कैसा उन्हों पिछाटी है, देख रख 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 नमस्थे प्यारे और सामजिक बच्चों मानो एक सामजिक प्राणी है और बिनाथ कम्विनिकेशन के उसका काम नहीं चुलता तो आज जो चप्टर पढ़ने जाने हम, उसका नाम है कम्विनिकेशन सिस्टम्स कहीं पर भी हैडिक लगाने की जरूत नहीं है, अगर तुम बुग लेंके आये हो, तुम बुग ओपन कर सकते हैं चप्टर 15, कम्विनिकेशन सिस्टम्स इसे हमें बाटना है ठीक है, मिलगे हैं सबको? विदेशी मुद्र आजित कर रहा है, क्योंकि सेटलाइट के टेकनोलोजी के फील्ड में हम काफी आगे निकल चुके हैं प्रदान मंत्री राजियोगादी के समय में हमारे पास cryogening engine नहीं था तो उसमें राजियोगादी पहले रशिया के पास गए, टेकनोलोजी ले रहें अवे लेकाने पीज में टामड़ है, उसने बुला नहीं भारत को टेकनोलोजी नहीं दोगे तो टेकनोलोजी फाइनली नहीं मिल पाई, वापस वो लॉट कर आए और यहां के वेक्यानिकों नहीं उनको सांतों ना दी कि बोल कोई बात नहीं मिली कोई बात नहीं आप खुद डेवलॉप करेंगे तो हमने खुद cryogening engine की टेकनोलोजी नहीं डेवलॉप की और उसके बाद ना केवल अपने अपने दूसरे कंट्रीज के सटलेक्ट को भी लांच किया तो आर्टिकल 15.1 जो पहला फर्स परिग्राफ है वहांसे स्टार्टिंग होती है जिसमें definition को अटलाइन कर सकते होतों communication is the act of transmission of information तो तुमसे पूछाजा है communication क्या है तो communication is an act of transmission of information सवाल रुपता है physics में क्यों पढ़ रहें इसको जवाब है physics में measurable physical quantities को पढ़ते हैं और communication में information जो है वो एक measurable physical quantity है उसको ना पाजा सकता है पहले की बात करें जब तुमें निबंद लिखने को मिजदा था तो निबंद नामते थे इसलिए हम partners को physics में, communication system communication के successful होने के लिए ज़रूरी है कि जो center है और जो receiver है वो एक common language समझते हो ठीक है? तभी communication successful होगा center तो information बेंद रहे, receiver को समझ में नहीं आगा तो communication fail हो गया Every living creature in the world experiences the need to impart or receive information almost continuously with others in the surrounding world तोता है वो भी communicate कर रहे है मदू अख्य वो भी communicate कर रहे है जितने पी जीवित प्राणी है वो उनको communication की जरूरत है ना किवल अपनी प्रजाती आत्मी ने भी कोशिश किये man has constantly made antivores to improve the quality of communication with other human beings तो as per need इसमें changes आये है अगर अध्रिक्ष में कहीं और जीवन हैं तो हम उनसे communicate करना चाहते है उसके लिए हमने radio telescopes बनाए radio telescopes बनाकर यहां से हम radio waves बेशते है signals बेशते हैं कई फिल्में बनी हैं जैसे तुमने देखी हैं इंको हाँ हम दूसरी प्रजाती के जीवों से भी communicate करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि वह हमारी बातों को समझें इस पे भी फिल्में बनी हैं दॉक्टर दूलिटल पार्ट बन पार्ट तू मौका मिले तो तुम देख सकते हो एं दॉक्टर दूलिटल पार्ट त्री इसमें जो दूक्टर दिखाया वो जांगरों की भाशा को समझता है और यह खली विदेशों में नहीं तुमने दादा जी नादा जी नादी जी इन से कहानिया सुनिया होता है ऐसी कहानिया हुआ करती थी हमारी मौत प्रेशलित थी कि दो तोते पेड़ पर बैटे थे उन्होंने देखा कि चोर आये उन्होंने लूट का माल पेड़ के नीचे गटा बोट के टबा दिया अब दो दोस उदर से निकले उनमें से एक दोस तोतों की भाषा समझता था तो तोते आपस में बात कर रहे थे कि हाँ यहाँ पर जो है भी चोर गटे में हाँ लूट का माल दबा कर गए है तो एक को बदा चल गया है हो समझ गया उनकी भाषा यानि यह बात किसका जिक्र पहले के टाइम में भी आता है भारत में भी आता है लेक्विजिजेंग मैंथर्स यूजेंट कम्निकेशन हैव कैप्ट इवालविग प्रॉम प्रीस्टोरिक तो आता है तो आता है तो इस भाषा ज़िए आधा है जैसे जैसे हमारी आवशकता है बदलती गई तो पहले के टाइम से आपकाश में बात्शीत करने को बात्शीत करने को इदर फोकस करो बहुत काम की चीजे तुमें मिलेगी तो 1G से 2G हुआ 2G से 3G टेकनलोजी का एडवांस्मेंट प्रीस्टोरिक ट्रेन के बात करें तो तुमें पता है केव पेंटिंग्स तो इसमें ये केव पेंटिंग्स भी कम्मुनिकेशन का एक जड़िया है उस समय के आदमी ने जो केव पेंटिंग्स बनाई उनको आज दिखकर हमें पदच होता है उस समय जीवन कैसा था ठीके तो इतर से उन्होंने अपनी बात को कम्मुनिकेट कर दिया इस यूप तर तो पुराने समय से कई अलग-अलग प्राचीन भाषा है प्राची किया तो अंग्रीजी किल गई प्रसेंटे में हम जो पढ़ रहे है वो ना तो इंग्लिश है ना तो हिंदी है ना तो उर्दु है मिक्स्चर है और एस्पर्ट हमार्ट SMS की जो लैंग्वेज हो चुकी है SMS की इस लैंग्वेज को बुड़ाने टैंप को कोई तो यह SMS की इस लैंग्वेज इतनी शॉर्ट हो चुकी लैंग्वेज यह दे को बच्चे लिख रहे हैं कि हाँ यह शॉर्ट फॉर्म SMS में SMS कर ले है तो बुड़ाने टैंप में किसी को दिखाए तो वो समझ नहीं सकता वास्ता में बात्चीत क्या हो नहीं तो हम कहां से कहां तक पहुंच गये हैं Evolution of Mobile for Communication अभी 4 जी तो आगे हैं तुम्हें पता है 2030 तक 20 के बाद है न 20 से 30 तक 2020 के पास 5G आज रहे है 2020 में 5G टेक्नलोजी आज रहे है इतमें किस तरह से चेंज आया जो 1G था उसमें सिर्व वाइस सिगनल्स अगले पहते हमारे पास Analog Cellular Phones थे एक का सिगनल दूसरा पकड़ सकता तो कोशिश करे तो तो के साथ डाटा सिगनल में जाने लगा Digital Fidelity Cellular Phones आगे GSM CTMA और 2.5G पीछ में था 2G 3G में वीडियो सिगनल के आगे वीडियो टेलफोनी इंटरेट सर्फिंग के सब पॉसिबल हो गया और 4G में इसमें एनांस्मेंट आगे स्पीड बढ़ गई तो यह टेखनोलोजी कल एडवांसमें तो हमें देखना है मेजर माइल स्टोन्स क्या रहे इसके लिए तुम पेज पलटके टेबल 15.1 पे जाओ अराउं 1565-80 बाश्चाक पर एक जगे थे और बीरबल की रानी जो है जिसको बच्चा होने वाला था बेगम वो दूसरी जगे थी तो बच्चा होने की खबर को अकबर पर पहुँचाने के लिए अकबर ने बीरबल को जिम्मेदारी सौंपी बीरबल ने अपना सिमाग लगाते हुए उस समय सबसे तेज सिगनल पहुचाने के विवस्तक की उस समय जो अविलेबल मैथट्स हुआ करते थे वो क्या थे या तो कोई दूत या अरकारा मेसेंजर गोड़े पर जाकर सूचना देता अब गोड़ा चलता मैक्सिमुम कितनी स्पीड 180 किलोमेटर प्रती गटा माल तो चल ले था क्यालकूलेशन के असानी के लेले हमने तो 180 किलोमेटर प्रती गटा अज़र से कार्ट दौर दिये तो उसके चलता तो मीटर पर सेकंड में उसकी स्पीड निकल के आती 180 इंटू 5 पर 18 50 मीटर पर सेकंड पर जब उसने नगाड़ा मादकों का इस्तमाल किया नगाड़ा मादक पैचानो एरा तो फीर्भल ने ये ते किया कि कितने नगाड़ा मादक बेत हैं परसे attachment कर दें Люб अस commercials और सब्संें पर उन वार आगे चलिए इस तरह से पूरा सिימनल तो आल्मोस्ट स्पीड और साउंड से ट्रांस्मेट हो गया पिर तुमने लॉट आप दरींग सी फिल्में अगर देखिये तो एक पाड पर जलाई उसको देखकर दुखसे पाड जलाई तो आल्मोस्ट सिंट ट्रांस्मेट हो एस्पीड ओफ लाइट से इतना फास्ट तो य चमली कभील होगा करते थे फेंटम जहांपे राज्य करता थे एक फेंटम के खानिया जो है उसमें दिखाते हैं बीगड ओन है बंधार पोने हैं तो उंके कभील होते थे और कभीलों में संदेश बूलते जंगल में आग की तरह फैलता था वो जो उतर तुम देख रहे हो आफसेट में वो एक बजारा नगाडा, पूरी टीम होती थी, नगाडा बातकों की, और ये ट्रेंड टीम होती थी, और वो अलग तरह से नगाडा बजाकर डिफरेंट सिंगनल्स को ट्रांस्वीट कर देते थे, तो गोड़ेड वे में सिंगनल पूरा फैल जाता था, ये इसमें चेटी रख देते, तो ये method होगा करते थे communication के, इसके बाद इसमें चीज आ रहा है, इनका जो physical travel था, इन समको आना मिला, उसकी जगह लेली, तार्ट है, या नि, invention होगया, टेलिग्राफ का, टेलिग्राफ पोल और टेलिग्राम इससे जाया करता, तो टेलिप्रिट इसमें चीज बिड्स्टॉम, वो ही इसमें बिड्स्टॉम ब्रिज वाले, इनकाला, इनकाला, अगर नहीं आदी तुफान में तार टूट के गिर गया है, क्योंकि सारा transmission किसे होगा, एक electromagnet होगा, इलेक्रो मैग्नेट का switch है, ये electromagnet नहीं है, switch है, मलो, कोटा से बूदी, ट इलेक्रो मैगनेट कोटा में है, अब हमारे पास, वायर्ड लाइन से, पहले की टाइम में खंबों पे तार लगे होते थे, दस, बारा, इतने तार होते थे, अभी आज कल देखों के सब, बगना उशिष, खतम हों के सब, क्योंकि सब कुछ वायर्ड लेस हो गया, पहले वा जैसे भी स्विच आन करोंगा, वहाँ जो एलेक्रो मैगनेट लगा हूए, उसमें जो मैक्निकल आर्म हें, वह नीचे होईगी, इलेक्रो मैगनेटर इंट्रेक्शन से, उसमें पैन लगा हूए, पैन तीचे जाएगा, पैन जांके कॉंटेक बनाएगा इसके साह, इपर के अगर मैंने थोड़ी से जर्गले switch on करके off कर दिया तो dot print होगा जाना देर on रखा तो dash print होगा और dot or dash की जो language होती इसी को कहते है Morse code, so dot or dash इसी sequence में जैसे bits जाते है 0 and 1 वैसे पूरा signal transmit हो जाता था तो पहले कोई खुशी की खबर है, नौतरी लग गई है, बच्चा हुआ है, जनम दिन है, या फिर तुकी नवर है, कोई death हो गई है तो सब telegram से जाया जाती है, तो local level पर भी डाकिया होगा तोड़ता था असपास के डाकर से और बागी एक डाकर से दूसरे डाकर के signal किसे जाता था, टेलिग्राफ के थूर जाता था, तो messenger का physical travel कम हो गया, तो यह एक major milestone रहा है, इसके बाद, next method जो आया है, 1876 में, telephone का विश्कार किया, Alexander Graham Bell ने, telephone अब तक का, ऐसा अविश्कार जो आज भी काम आ रहा है वाई, उस समय, जो अविश्कार हुआ, वो आज भी, प्रासंगिक बना हुआ है, useful है हमारे टी, landline telephone, हलांकि, और जो दूसरे अविश्कार हुए, उस अब useless होगे, जैसे cassette player, record player, BCD, floppy disk, यह सब क्या होगे, time के साथ, off sleep, पर इन से सबसे पहले का या विश्कार टेलिफोन, landline telephone, आज भी हम, यूज कर रहे हुए, तो, Alexander Graham Bell को सम्मान देने के लिए, उपके नाम पर, Bell Laboratories के स्थापना की गए, लंदन में, वहां आज भी कही काम होते हैं, आज भी कही inventions होते हैं, तो यह, Alexander Graham Bell अपने टीम के साथ, और यह और उनने जो telephone invent किया था, वह, टेलिफोन के invention के साथ, हमारे सामजिक जिवन में परिवर्दन आना शुरू हुआ, जो हम चिट्थियां लिखा करते थे, वह, काम होती चली गए, चिट्थि लिखना लगबग, बंसा हो गया, टेलिफ आइलर ट्रांस्मिशन, संसेस्फुल ट्रांस्मिशन, पॉब्लिक देवन्स्टेशन, मार्गो नहीं ने दिया, कम्निकेट किया विदाउट उजिग वायर्स, अक्रॉस अट्लांटिक अप्टो फ्यू किलोमेटर्स, तो इससे क्या फायदा हुआ, एक मेजर टिसद्वाट इससा वायर वाले कम्निकेशन में, तार कहीं पे आदी तूपार में तूड़ गया, तो मेंटिनेंस बहुत भारी पड़ता था, अलग कि अपने अप्रेटर्स बनाया है, कौन सा प्यो वाक्स, जो कि किस पर बेस्ट है, वीड्स्टों प्रिच पर, उससे हम पोस्ट आप्र मैं पैटे-पैटे पता लगा लेते थे, कितार कितनी दूरी पर तूटा है, क्योंकि जो भायर लगाया है, उसका हमें रसिस्टन्स पर यूनिटलेंग है, और अन्नों रसिस्टन्स ये मांते वे, कितार ज्यांसे पोड कि गिरा हanç फ्वर्च पर, आर्च इस गूड कर देक के साथ मार्को ने लो ट्रांस्मिशन किये कि सेंट 10,000 अक्राउस इड्लाइटी उस समय की फ़वर्ट छपी दिए उस समय न्यूस्पेपर में यह जेसी बोस जिप्दी शंदर बसूद उसके बाद मेजर मायल स्ट्रॉंग रहा टेलिविजन का एड्मेंशन 1936 में यह फ्रांसे से विख्या निक थे जॉन लोगी बेर्ड जेल बेर्ड जिनोंने टेलिविजन का विश्कार किया और पहला ब्रोड्कास्ट ब्रिटिश ब् कार्पोरेशन किताब में लिखी हुई है और वैसे भी तुम जानते होंके तो साथ में यह भी जानों कि यह जो टीवी बनाया इन्होंने एक्ट्वल में हम पढ़ते हैं नेसेशिटी इस दमगर ओफ इन्वेंशन क्या जबूरत थी भारत में क्यों नहीं बनाती हमने जिस को इन्होंने यूज करके टीवी बनाया इलेक्ट्रोन एमिशन की टेट्निक एलेक्ट्रोन को कंट्रोल करना यह टेखनोलोजी भारत में हम 17 सेंचुरी में जानते थे और इन्होंने कम बनाया टीवी दोसो साल बार तुमने सुना भी हो तो हमरे पास योग वाली टेखनोलोजी भी थी मावरत काल में सज्जे ने युद्ध का सारा हाथ ध्रत्राष्ट को सुनाया था हुए तरह का टेलिवीजन था मैकनिकल या फिजिकल नहीं था इलेक्ट्रिकल नहीं था कैसा था आध्यात हुआ युग और इसको बाद में हमने बहुत एक में कर्वर्ट किया दोसों साल थी है भारत में टेक्नावलोजी जब्द diagnosis के दोसों साल बात, ह्याह बहुत पहले हुआ हैं तो भारत में क्यों नहीं बनाया और फ्रांस में क्यों बनाया फ्रांस में उस समय गुलाम बनाकर रखने की प्रथादी एक धनाटे वर्थ था एक गरीब वर्थ था लोगों को गुलाम बनाकर रखा जाता था पैरकों में और इस बात की जरूद मैसूस की देगी एक गुलाम तो बहुत अच्छा खिलाओ पिलाओ बहुत अच्छा ट्रीटमेंट दो आजाद होते ही तो पिंजने से अगर छूटा हो तो पहली सोच जो उसके दिमाग में उड़ जाएगो रोगेगा नहीं मैंने कितने एक्सपरिमेंट करके देख लिए तो यानि आजादी नेसर की हक है पहली जरूत है हर प्राणे की तो अगर कोई भी खाली समय मिलेगा तो क्या सोचेगा अपनी आजादी के बारे में सोचेगा तो उस समय ब्रेंट वाश करने के लिए उनको टीवी दिखाये जाने लगा टीवी बनवाया गया मशीन ये उस समय इन्वेंशन करते रहते थे तो इनको पैसा दिया गया और बोला गया ऐसी एक मशीन बना दो जिससे की खाली समय में इनका ब्रेंवाश पॉसिबल हो जेल में ने अपनी पायोग्राफिय में लिखा आटो पायोग्राफिय में कि मैंने इन्वेंशन करतो दिया पर मुझे डर है एक दिन यह मशीन पूरी दुनिया को गुलामना बना ले यह स्ट्रीट्मेंट यह और आज उनका डर सही सामित हो आए है जब एक ही विख्यापन को बार बार देखते है तंदूरुस्ती की रक्षा करता है लाईं बोई लाईं बोई है जाहां तंदूरुस्ती बे वहां अब लाइन कोई जो है कोड़ों को निलाने के काम आता है विदेश में है ना कोड़ों के लिए सापन होता है कारपोली 100 अब वह यहां पे भारत में विख्यापन करकर के और उने बेवकू बनाके यहां पे बेचा विख्यापन के मदद से तो जितनी भी बंटी नेशनल्स हैं और विटा ने खाओके तो इंजिनियर नहीं बन सकते डियोट्रेट ने लगाओके तो पसिने के बनाई अब तो मिश्वास करो जब में तुमारे बराबर था तो डियोट्रेट जैसी चीज कोई जानते हीं था, मार्केट में इस नाम की कोई चीज मिलती नी थी, उसके बाद भी हमारे पास से बंटो नहीं आती थी, क्योंकि नाया करते थे पर उसके बाद विग्यापन कर करके, तो यह अमरे ब्रेन वाश के काम आ रहे हैं, तो यह जो टीवी है, तुम्हें इसका इस्तमाद बड़ा सोच समझ के करना है, चाला की के साथ, वो चाला के, तुम अपनी चाला की दिखाओ, तुम क्या करो, प्रोग्राम्स को रिकॉर् करे हैं, आदे से जावर टाइम में विग्यापन दिखारे हैं, तुमारे दिमाग में बढ़ते जारे, बढ़ते जारे, बार बढ़ते जारे, इच्छा होट यह खरीद लो, तो अचाहिए मैं लेटेस् कवर बताऊं आज की कबर, अमिता बच्चं, शारुख खान, और एक सब्सक्lt और सेलीपृति ये दो नि ? कई रीज़त सम्टेटील तो निकल लेते हैं उसे खुँद नहीं पीते हैं इतने प्यकूफ नहीं है ओर इंको देखके हजारों करोडों लोग भारत की जन्ता उसका इस्तमाल करती है और ये प्रूव्ट फैक्ट है ये जितने भी सॉब ट्रिंग्स हैं वो सब हामफुल हैं हमारी हेल्थ के लिए तो अभी इन पे रोक लगाई गए ये विग्यापन नहीं कर सकते हैं इनका नहीं तो हमें सावधनी से इस्तमाल करना है तुम क्या करो? साथ साथ एक और मशीन जिसने बहुत कबड़ा किया हलाकि वो कम्मिकेशन से लिख नहीं है पर याद जिक्र करना जरूरी है ये सबसे ख़़रणाक मशीन बिबारियों का घर इसका इन्वेंशन भी फ्रांस में हुआ केलवे रिटर ही वो कमणी थी जिसमें बहुत सारे रफ्रेजरिटर बना लिये थे फ्रांस में फ्रेज बैन हो गया था उसके दुष्प्रवाव के कारण और CFC के कारण तो जब वो बैन हो गया तो इसके पास बहुत सारे रफ्रेजरिटर्स हैं किसमें सोचे डप कहां करें तो डपिंग रांट था इंटिया कहां खपाएं उसको तो यहां पर एक रफ्रेजरिटर्स लाकर विध्यापन किया कि जिस आत्मे के पास रफ्रेजरिटर नी हो बिल्कुल फालत हुए बिकार आत्मी है एक ने खरीदा फिरिया बेड़ चाल चलती है हमारे वारत में मेक के घर में आ गया तो इसे सभी के घर में हो गया और अब इसका साइज बढ़ता जा रहा है पहले सिंकल डोर था फिर डबल डोर हुआ फिर मल्टी डोर और यह सबसे बड़ा बिमारी का घर है सारी बिमारिया इसके अंदर पनकती है most unhygienic place अगर है तो वो है हमारा रेफ्रेजरिटर कई खाना कई चीज़ें कई टाइम से रखकर भूल जाते हैं उसमें पड़ा रहता है सब्सक्राइब तो most unhygienic अब यह किस तरह से नुक्सां कर रहे हैं चलो खाने में तो बैक्टरिया होंगे सही उसके अलावा अगर तो इसका पानी पीते हो फ्रिज का पानी छोड़े होगे मुझे 20 साल से उपर हो गया हम रेफ्रेजरिटर में बॉटल नहीं रखते out話 फ्रिज का पानी जो ठंडा पानी आप पीते हैं इससे कॉंस्टिपेशन होता है और कॉंस्टिपेशन आई-व्यवेध में साड़े बिबानओं की चल्ड माना जाता है इससे सर्दर दोगा तुमको, जब तक मैं फ्रिज का पानी पीता था, मुझे बार बार जुकाम होता था, गला कराब हो जाता था, बले वो एपल है, हेल्दी फ्रूट है, पर फ्रिज में से निकाल के तुरंत, अगर तुमने कंस्यूम किया, तो डेफिनिट तुमारा गला कर जब तो फ्रिज में से कोई वी चीज अगर तुमें कंस्यूम करें, उसका इंटेलजेंट यूस जरूरी है, चाहे मिठाई राखियों है फ्रिज में, ठंटी चीज पर तुमें अगर खानी है, तो कुछ समय पहार निकालके नौर्मन टेंपरचर पर आने दोस्को, थोड़ खाना भी सुबे शाम नहीं बनता है, हमारे खाना सुबे शाम बनता है, सबजी मिलती है, दूद ताजा, सुबे भी आदा दूद वाला शाम को भी आख था, हमें इसकी जरूप नहीं थी, तुम देखोगे विदेशी फिल्मों में, मैक्सिमुम टाइम जब भी ओं खाना ख तो सीधे फृस से कुछ निकालते या तो खंका एक जाते हैं या फिर माइटर्वेम ने करम करंप करें और उसके बाद साथ में पिते हैं शराभ पीतें क्योंकि वहां पर उसको आजम करने के लिए उनकोगार साफ लेधनie शराभ के जरौत तो यह तो नहीं है कि तुम्हें तो नहीं रहा था उसकी वज़े से प्रॉब्लम होती है वापस लोटते हैं कमणिकेशन में 1905 में इंवेंशन हुआ पहला रेडियो फैक्स यहां पर तुम्हें याद रहतना है फैक्स की फुल फ्ल फॉम फैसिमाइड ट्रांसमिशन लिख सकते हो तो यह स्क्राइब यह तैलीग्राफिय क्यादब तो भी सही है फैक्स मशीन हमेशा प्रफेर में काम करेगी दो फैक्स मशीन होंगी तो काम होगा आइटी इसमें इसमें जो डिटेल देख रहे हो एंसी अटी में डिटेल दिख रहे हैं 1955 और 1843 और 1843 थी सौ साल से जाला का डिफरेंस आ रहे हैं यहीं अगर तुम गौर करो यहीं गौर करो वहीं बड़ोसी से बाहरे बात कर लेना तो अगर तुम यहां पर ध्यान दो तो डेटा मिसमैच हो रहे हैं ऐसा तो हो नहीं सकता है कि एक्षण्टर विन की एज सौ साल से जाब यह तो मिस्प्रिंटेंट नौस उनिस उपच्छ पर हैना मस्भी मिस्प्रिंटेंट तो एक्च्छल में 1930 में उसने शुरू किया था तो इसने शुरू किया था अभिष्कर कर दिया था फेक्स का फेक्स में तीन मेजर कंपोनेंट होते हैं एक होता है स्केलर दूसरा होता है प्रिंटर और यह होता है मॉडम मॉडम क्ॉलम करेंत हुए मॉडम कु clocks नियुदी हो सकते हैं इससे पेले जोाए कर इस अधाएं तो सिंपलेक्स सिंफ एक्या कर सकता 2 forgive आपट डूप्लेक्स एट टाइम को ठांए एक बार एक जना पॉर अपनी Bin एक जना military में आज भी walkie-talkie का इस्तिमाल हो रहा है हम चांते तो two-way communication कर सकते दिपट नहीं किया because walkie-talkie का major advantage है उस पर लड़ाई या बहस होने की कोई संभावना नहीं है क्योंकि एक समय में सिर्फ एक जना मोल रहे है अगर तुम कहीं पर घर में भी ऐसे situation से बचना चाहते हो तो यह सबसे simple सा example इससे तुम समझ सकते हो जब भी बहस हो दिए एक जना चुप हो जाए तो बहस महीं खतम हो जाएगी हमारी जो विजान सभाव लोग सभाई हो महां पर इस चीज को लागू होना चाहिए कि एक बार जब कोई बोल रहा है तो दूसरा सिर्फ सुन सकता है उन समके पाई काफ हो जाने चाहिए तो वास्ता में कुछ काम पर हो पाए तो इसको बोलते है simplex के बाद half duplex यह half duplex mode है फिर आगे हो full duplex तो full duplex में क्या है telephone simultaneously uploading भी हो रही है downloading इधर भाले भी पूल रहा है तो आजकल जदरी भी model लगे मैं devices में कैसे है full duplex upload भी कर सकते हैं simultaneously और download भी कर सकते हैं अब माल लो तुम्हें अपनी marksheet तुमारे hometown में भीजनी है तो उसके लिए तुम्हें क्या अपड़ेगा fax fax से electronically document को reproduce किया दा सकता है तो तुम अपनी marksheet की photocopy कर रहा होगे कई पार तुमारे सवाल आता है दिमाद में photocopy क्यों करवारे direct marksheet क्यों नहीं use करें scanning के लिए तो जानतर जो fax machine है पुरानी वाली तो ऐसी होती थी fax machine अभी नहीं वाली है इस तरह की होती है इसमें paper whom कर निकलता है अब scan होता है अगर marksheet original उसमें डालते है false गहीं पर फट जाएकि नुकसान हो जाए इसलिए करते हैं photocopy को उसमें scan करते है line by line वो scan होती है उसके code बनते है digital code bit stream code बने के बाद यह signal जो है हमारी telephone lines पुराने समय में analog signal handle करने के लिए design थी तो modern का काम आता है digital code को convert करते है analog signal अब इस analog signal को भेज़े जाते हैं तुमारे hometown तर वहांपर fax machine उसको receive करती receive करके उसमें लगाव model उस analog को वापस digital में बदलता है digital में convert करके printer को देता है और printers को print कर देता है तुमेंसे जो भी MP board के बच्चे है fax पे question MP board में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है उनको अच्छे से fax को detail में नयार करना है बाकी board के बच्चों को सिर्फ full form नयार करना है JCR Linklator इनको जाता है इसका श्रे यह पहला internet था और इसके तुरू यह possible हो पाया US Defense Department का project था एक computer से दूसरे computer में file transfer कर पाए 1968 में कितना exciting रहा होगा सोचके देखो आज भी जब तुम एक mobile से दूसरे mobile पहली बार कोई गाना transfer कर लेते हो तो तुमें बहुत excitement होता अच्छा हो रहा है वहाँ आना shift हो गया उस समय 1968 में file transfer करना बहुत exciting रहा था तो अर्पानेट आया यह major milestone रहा यह JCR Linklator अपने अर्पानेट के साथ 1975 में Bell Laboratories London ने दमाखा किया optical fiber cable design fiber optics ray optics में इसके बारे में पड़ोगे यह काम करता है TIRP Total Internal Reflection इसका comparison क्या जाता है हमारी जो cables wire lines उनसे compare करते है तो wire lines के comparison में बहुत advantageous है reason wire line पे तो क्या होता है तुम देखते हो आय दिन cable शुरू में आया आया था तो क्या करते है cable connection लेने के बजाए उसके उतार में कट लगा के तार चोड़ लेते थे signal चुरा लेते signal जब optical form में जाएगा light की form में जाएगा तो इसको चुराना आसान नहीं local चोड नहीं चुरा सकते है क्योंकि काटे के optical fiber को उसमें सर्फ light निकले उसको यूज करने के लिए sophisticated instrument चाहिए महेंगे हैं आसानी से available नहीं international चोड चुराते हैं समुद्र के अंदर जो optical fiber cable जारी उसमें विच्वर में तुम देखते हो लेक लगा के bank का data चुरा देते हैं optical fiber cable at present अब यूज कर रहें banking sector में defense sector में और signal communication के लिए कई जगे हमने telephone lines को replace कर दिया optical fiber cable से reason एक ताम यूज करने जा रहा हूं जिसको आके समझाओंगा bandwidth बहुत जादा मिलती है bandwidth को ऐसे समझते हो कि 3G से जादा bandwidth 4G में 2G से जादा 3G में तो optical fiber में bandwidth जादा मिलती है उसको ऐसे समझो पहले जब cable system analog करता था टीवी में पीछे तो में एक्तार लगाते थे कोईजल केबल जिससे signal आते थे 200-200 चैनल आते थे उसी एक्तार से कोईजल केबल बार मैश वायर सिंगल को और actual में अभी इस chapter में तुम डेटा जब पढ़ोगे तो डेटा पढ़ोगे तो तुम्हें पना चलेगा at the most थीप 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 अगर signal transmit हो रहा है अच्छे से आ रहा है तो 125 से जादा signal उसके तुम ट्रांस्मिट नहीं हो सकते जैसे for example एक DVD में चार picture पे आती एक DVD में तीन भी आती और एक DVD में एक picture भी आती difference किसमें आता है quality sound quality and picture quality तो फूर डिटोरेट होकर आ रहे थे सोचके देखो अगर 500 चैनल बजाएंगे तो भी उसी तार से आते रहेंगे या जवाबे नहीं आप तो करेंदे इस रिजनेजिशन हो गया सिर्फ एक चैनल उसमें से उठाना होता है तो एक तार काफी है पर उसका solution क्या है Optical Fiber Cable अगर मैं Optical Fiber Cable उसमें साइस की 10,000 से ज्यादा चैनल उसमें से आता है कहा 125 Ordinary Wired Cable और Optical Fiber Cable तो इस sales में को आमें सस्थी पढ़ रही है चीपर पढ़ रही है Economical पढ़ रही है One time cost है शुरू में Installation cost जादा है पर जब इतने सारे signal जा सकते है उसी से TV आ रहा है IP TV उसी से internet आ रहा है उसी से telephone काम कर रहा है सब कुछ उससे काम कर रहा है 1989-91 मे टिप पर्टर्स ली ने इंवेंट कर दिया www.worldwide web Mammoth Encyclopedia जिस-जिस के पास जो-जो information थी वो सब उसने upload कर दी अब जिस-जिस को जो-जो information जीवां से download कर रहा हमारे लिए कुछ भी काम मुश्किल नहीं रहा मैं चाहता हूँ मैं अपने घर पे पान का पॉदर लगाओ उसके लिए मुझे जो भी जानकर रही चीए सब internet पर available है मैं चाहता हूँ मैं बिना अंटे का केक बनाओ जो भी जानकर रही चीए internet पर available है कैसे बनाना है वगर वगर तो यह हमारे पास एक बहुत powerful टूल आगे तो communication में major milestones यह रहे जिनकों हमने discuss किया इससे और आगे की बात करते हैं वापस page one पे चल जाओ पिछले page पर first paragraph हमने पूरा पढ़ लिया second paragraph modern communication has its roots in the 19th and 20th century in the work of scientists like J.C. Bose, F.V. Morse, Guglimo Marconi and Alexander Graham Bell इनका contribution का तुमें एक लाइन करना है इसके बात जो लिखा हुआ है the aim of this chapter second paragraph के end में लिखा हुआ है दो ती लाइन उपर इस chapter का उद्देश क्या है aim of this chapter अभी तक जितने भी question इस chapter में बने वह सारे question इसी पर पूछेगे इन तीचार लाइनों पर अब इसीखना है concepts of communication इसका मतलब क्या-क्या सीखना है mode of communication तो इसमें तुम सीखते हो पढ़ते हो there are two modes of communication basic mode of communication point to point broadcast for example interaction one to one एक जना बोलने वाल एक जना सुनने वाल single transmitter single receiver point to point इसको ब्राटकास्ट तो रेडियो में क्या होती है broadcasting रेडियो टेल्यूजन तो रहों feedback दे सकते हो need for modulation अब पढ़ने वाले तीन नंबर का question बनता है similarly मैं जो बोल रहा हो मैं चाता हूं तुम तक पहुंचे आवाज पहुंचरी माइक लगा के बोल रहा हूं मैं चाता हूं पूरा मौला मेरी आवाज सुने loudspeaker लगा दमा मैं चाता हूं स्टेशन पर मेरी आवाज जाए अब loudspeaker से काम नहीं चलेगा मुझे करना पड़ेगा radio broadcasting तो मेरी जो आवाज है उसमें इतनी energy नहीं है कि वो station तक जा सके इसकी frequency कितनी है मैं जो बोल रहा voice signal 20-20 kHz इसमें इतनी energy नहीं है energy is associated with frequency यह equal to h new तो आप में क्या करूंगा मैं एक high frequency wave चुनूंगा जैसे auto अब high frequency wave के साथ यह जो audio signal है voice signal इसको super impulse कर दोगा मैं auto में बैट गया तो यह जो super impulse करने का process है इसको हम क्याते है modulation अब जब मैं इस super impulse करूंगा तो वो जो carrier wave नाम देते हैं उसको जो wave लेकर जारी जैसे auto में बैठा तो seat दभी, tire दभी चेंज हुआ auto नीचे जुगा थोड़ा सा अगर amplitude change होगा तो बलेगे amplitude modulation अगर phase change होगी तो बलेगे phase modulation यह technology हम भी use करेंगे फिर जब wave पहुंच के destination तक अब station पे जो भी मेरी आवाज को सुनना चाहता है उसको चीह एक receiver radio वो radio की मदस से क्या करेगा carrier wave को और original voice signal को separate कर लेगा वो जो separate करने का process है उसको क्या बोलेगे demodulation demodulation होगया voice signal separate होगया उसको सुन लेगा speaker की मदस तो हम सीखेंगे need for modulation इसमें तीन factor आएंगे antenna का size एक होता है size एक होती हाइट height of antenna उसको अलग से समझेंगे यहाँ factor आएगा size of antenna दूसरा क्या factor आएगा कुछ भी नहीं इतना इसम पड़ेगे अब सुन लो खाली हासी family rate बढ़ाने के लिए दूसरा factor आएगा problem of overlapping signal overlap हो जाते अगर low frequency पे transmission कर आएगा ऐसे तीन factor आएगा power radiated by antenna antenna जो power radiated कर रहा है हम चाहते हो बढ़ जाये ऐसे सुन लो समझ में कुछ ने आएगा भी आगे आएगा तो हमें need for modulation में पढ़ना है फिर हमें full details में पढ़ना है production and detection of amplitude modulation frequency modulation integrity level distinguish what is the difference between AM and FM वो सीखने आपको और phase modulation हमारे स्लेबस में बिलकुल नहीं है उसको छोड़ना है तो amplitude modulation को full detail में पढ़ने वाले next strategy आप 15.2 elements of a communication system चाहे communication system का nature कुछ भी हो irrespective of nature हर communication system में तीन essential elements है जिनके नाम है transmitter, दूसरा है medium या channel और तीसरा है receiver मैं at present इसको use कर रहा हूँ मेरे पास यह जो डिप भी लगी वी काली वाली transmitter है वो लकड़ी के टपे में जो रखाऊ वा टपा वो receiver है इसमें सारे block diagrams है इस chapter में और इनकी पूरी guide line छापकर तुमको दे दी क्या क्या प्रिपेर करना है एक नंबर में पूछा जाता है directly पूरा diagram नहीं तो किसी डपे में जैसे transmitter लिखा हो उस डपे में transmitter मिटा के लिख देंगे X receiver मिटा के लिख देंगे Y तुमसे भोलेंगे X और Y को पैचानो क्या है उनके नाम बताने का आज़र नंबर transmitter बताने का आज़र receiver बताने का इस तरह सी question बाता है तो इस diagram को समझो link करो मैं हूँ information source मैंने information किसको provide की transmitter को with help of एक device है जिसका नाम है transducer इसके बारे में पढ़ेंगे यह electrical transducer यह क्या कर रहा है voice signal को किसमें करोड कर रहा है electrical condenser mic है यह capacitor है type of capacitor तो अब यह information transmitter ने transmit कर दी, transmittable proper form में convert करके और वह information यह जो पहले के टाइम में बताओ तो मंदिरों में जो मॉपू लगते थे loudspeaker तार वाला mic होता था? अभी यह wireless है अगर तार है तो उसको भी बोलेंगे medium या channel और तार नहीं है wireless है तो भी बोलेंगे medium या channel जो physical space है अब जब इसके थूँ यह signal जा रहा है तो इसमें noise introduce होने के chances है unwanted signal disturbance आने के जैसे ही है इसके चालू होते ही यह आवाज भी mic पे से होकर speaker में आ रही है यह तो होई external noise internal noise भी हो सकती है मालको अंदर capacitor कोई fault कर रहे है यह तो उमने अकर closely observe किया हो कुछ mic ऐसे है तो तक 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 observer होना चाहिए good observer बना तक उसके बाद यह information receiver तक पहुंची अब receiver का function है उसको recognizable form में convert करे पैचानल लाइक बनाए अगर तुम्हे यादो जिन्होंने logic gate बढ़ाए जिन्हों नहीं पढ़ाए परशानमत होना तो मैंने digital or analog down करके signal बनाए थे उसमें हमने noise introduced की थी तो noise को remove करने काम किसका है receiver तो receiver noise को remove करके recognizable form में convert करता है और तुम हो user of information तो finally receiver information message signal का हो जादिया user of information इस पूरे process को हमने block diagram से तो यह बनाना ना चाहिए किसनी communication system में transmitter एक जगे हो सकता है जबकि receiver किसी दूसरी जगे हो सकता है वो जगे pass पे हो सकती है दूर भी हो सकती है for example में तुम्हें बदाओ initially जब यह system लगे थे संकल बिल्डिक में आसे दस सल बारा सल पहले तो उस समय यह building तो थी नहीं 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 system लगे थे तो वहां जो speaker लगे थे वो भी cordless थे अब क्या होता था? Frequency match होगी इनकी range बहुत जाता थी mic की तो lecture पड़ा रहा होता था LN में और उसकी आवाज का पूंज रही होती थी Cinema hall तो बात में फिर frequency allocation कराए गया officially कि LN के mic system क्योंकि कोई पेरिंग नहीं होती थी शुरू में तो मैं याद दो मैंने प्रीवेस lecture से बताया था analog signal होते थे analog होते थे तो कोई भी receiver से receive कर सकता है अब तो क्या हो लिए मनलो इसका इसकी frequency बले ही same है same है तो उपर वाले नहीं पकड़ सकता पेरिंग नहीं है रंग जादा होते है separate from the transmitter and the channel is the physical medium that connects them. वो कोई वाय होते है wire-free space होते है depending upon the type of communication system a channel may be in the form of wires or cables connecting the transmitter at the receiver or it may be wireless तो पुरान वाला system उसका पोटो भी तुमें तिखरहे है और नय वाला system wireless wifi purpose of transmitter just पढ़ने के लिए ऐसे एक बार पढ़ो काफी उसका purpose क्या is to convert the massive signal produced by the source of information into a form suitable for transmission through the channel if the output of the information source is a non-electrical signal जैसे मैं जो बोल रहाँ क्या हो electrical है or non-electrical like a voice signal a transducer converts it to electrical form तो यह मैं जो transducer एक इसको convert कर रहा है electrical form में signal को convert कर रहा है before giving it as an input to the transmitter is dipby को देन से पहले electrical signal में बदल दिया transmitter को देन से पहले when a transmitted signal propagates along the channel it may get distorted due to channel imperfection moreover noise adds to the transmitted signal and the receiver receives a corrupted version of the transmitted signal the receiver has the task of operating on the received signal it reconstructs a recognizable form of the original message signal for delivering it to the user of information यह मैंने ठीप ऐसे पढ़ दिया जैसे छोटी class में teachers पढ़ते थे बच्चों से पढ़वाते थे इसका जो abstract है वो समझो सार क्या है इसका व्यार क्या क्या है इसकी तुम इस transmitter receiver को बीच में से अठा दो मैं transmitter हो तुम receiver हो मैं कुछ sentences pronounce कर रहा हूँ और हो सकता है उस sentence में किसी word को जब मैंने pronounce किया किसी current से external noise की वज़े से या मेरा pronunciation खराब होने की वज़े से internal cause की वज़े से तुम उसको word को नहीं साफ सुथ पाए साफ सुनाई नहीं दिया as a receiver तुम्हारा brain दिमाग काम करता है तुम्हें कोई effort नहीं करना पड़ता वो sentence के हिसाफ से उस word को predict करके उसका मतलब निकाल देता है तो receiver ठीक ऐसे काम करते है अगर noise introduced हो गई signal correct हो गया तो receiver क्या करेगा जैसा train टे चल रहा है उसके हिसाफ से उसका जो missing part है वो discover कर लेका so receiver reconstruct करता है signal को ठीक इस तरह से there are two basic mode of communication तुम्हें outline करना है paragraph के end में है point to point and broadcast with example यह दो नम्पर में सवाल पूछादा है और कई बार आचुका exam में point to point communication mode में क्या होगा मतलब इसको तुबारा पढ़ने की ज़र होती है यहां मैंने तुम्हें समझा दिया खुद पर विश्वास करो already तुम्हें hypnotized हो exam में अगर इस सवाल direct देखने को मिला तुम्हें याद रह जागा point to point के example telephone broadcast का tv या फिर radio point to point का मतलब single transmitter single receiver broadcast का मतलब single transmitter multiple receiver तुम्हें पढ़के समझ में आ रहा है टेलीफोनी में तुम्हें दिमाग में डाउट आ सकता है कि टेलीफोनी में तीन चाड़ होगे conferencing mode है तो मैं तुम्हें बता दूँ यहां पर जब किताब लेखी गई थी वैसा कुछ नहीं हो पाना था तुम्हें सोचा नहीं था नहीं तो लिखते exception conference mode की बात नहीं कर रहे है purely जैसे intercom काम करता है one-to-one वह बात कर रहे है intercom समझते नो building में internal बातचीत के लिए हम क्या करते है intercom लगा basic terminology इस chapter को पटने से पहले इसमें जो basic terminology उनसे हमें family होना है तभी समझ में आयगा chapter basic terminology में पहली term है transducer ऐसे reading लाग सकते हैं और एक बार समझ लिए तो फिर दुब़र reading लगाने की ज़रोती है नाम जुनते याद है transfuser वो device है जो one form of energy को another form of energy में convert करता है और अगर मैंने बोला electrical transfuser तो जो इलेक्रिकल energy में convert करता है electrical transfuser तो यह electrical transfuser electrical energy में convert करके इस speaker electrical transfuser है क्या energy को sound energy transfuser है electrical transfuser नहीं है क्या Thermometer transfuser है क्या Thermometer transfuser है जवाब है क्योंकि थर्मल इनर्जी को गर्वट कर रहा है potential energy of mercury column mercury column raise होगा तो potential energy पड़ेगी तो thermometers है तो different form of energy को अलग form में गर्वट करने वाले तो physical variable क्या क्या हो सकते है pressure, displacement, force, temperature, etc. दूसरा जो अगली term तुमें समझनी होगा है signal जो भी information convert कर रहे हैं electrical form में और transmission के लिए suitable है उसको होते हैं signal signal दो तरह क्यों सकते हैं तो analog या फिर digital अगर continuous variation है तो analog है और discrete variation है तो digital ये सभी single value function होते हैं time एक time पर से वे एक ये value टेम कर सकते हैं एक से ज़्यादा टेम नहीं कर सकते sign पे fundamental analog signal है example है तो जिसने भी और दूसरे analog signal है उनको हम divide कर सकते हैं उनके sinusoidal components की form है जैसे मैं जो बोल रहा हूँ मेरी आवाज भी कैसी है इसी alternative nature की इसमें कई sinusoid हैं कई harmonics हैं कई overtone हैं हम चाहिए तो superposition का result बना कर इसको plot कर सकते हैं तुम जब इंजिनेरी में आगे जाओगे तो तुम यूस करोगे हैं टीवी के सिंदल एनलोग नहीं रहा है पहले ऐसा होता था कि आवाज आती थी FM से frequency modulation होकर और picture आती थी AM से amplitude modulation के थूँ अब सब digital processing के थूँ आरे हैं इसमें तुम्हें जो तैयार करना है digital के बारे में बता दिया है digital में दो ही लेवर होते हैं जिरो को रस्पॉंट्स तो लोग और वन को रस्पॉंट्स तो हाइ वोल्टेजर करें तुम्हें दो शॉट फॉर्म के फुल फॉर्म तैयार करनी है उनमें एक है bgd binary coded decimal दूसरी ये ascii ये दो forms तुमको तैयार करनी है ascii American Standard Code for information interchange ये बहुते है अमेरिकार स्टेटर कोड फॉर information interchange किते लोग फैमिले रहे ascii code से कंप्पूटर में काम आता है माल लोग पीशे चलते है 92 से 95 के बीच विड़ो नहीं आ रहा था MS-DOS तो MS-DOS उपरेटिंग सिस्टम में काम कर रहे पेपर टाइप कर रहे तो वर्ट स्टान 7 ये लास्ट वर्जन था उसका वर्ट स्टम में टाइप करते थे अब वह वाली फाइल अगर मुझे अभी वर्ट में खोल नहीं है तो डिरेक्ट उपन नहीं होगी क्या करना पड़ेगा पहले वर्ट स्टम में जाके उसको उपन करके उसको करना पड़ेगा अब उसकी अब उसकी फाइल को तो फॉल जाएगी जो मशीन लेंग्वेज आप होते हैं वैसी कोई एक लेंग्वेज इंफर्मेशन इंटरचेंज के तो काफी आज के लिए नेक्स ट्रेंपे करेंगे किसे लोग चाते हैं प्रोजेक्टर यूज करो वह हाग उपर करें यूज करो कि करいगे इंद्ध करो इंब यूजार नेक्स schemes करेंगे करें बूह बढो Till एक लाइब ठाफ़ो, इ्पल प Kazuto, ऑ्क्राव एकाक्षण एक्सैंटर्मार सूंचर चाते हैंज करें और चूजक्षण — उम पहुलक्षण